आठ यूटोरियल मा आपने टेबल ओफ कंटेंट्स विशे जानशो। सव प्रतम कोई एक गूगल डॉक फाइल ओपन करशो। डॉक मा तमें केटला मेन कंटेंट्स अने केटला सब कंटेंट्स जोशो। मारी डॉक फाइल बहु मोटी न थी पन क्यारेक एवू बने के फाइल 5-7 के तेती वधू पेजिस नी बने। तो अहीं टेबल ओफ कंटेंट्स ने मदद थी सरड ताती एक कंटेंट्स पर थी बीजा कंटेंट्स पर जई शकाए। दाकला तरीके जुओ हूँ अहीं जेटला पंड मेन कंटेंट्स छे तेने हेडिंग वण आपिश। हेडिंग आपवा माटे उपर टूल बार मां फॉन्ट ओप्षन नी डाबी बाजुए हेडिंग ओप्षन जोबा मडशे। तेमा हुँ हेडिंग वण सिलेक्ट करेश। हेडिंग वण सिलेक्ट करता फॉन्ट फॉर्मेट फॉन्ट स्टाइल बदलाई जशे। जो तमारे पहला जे font format, font style हती तेज राकवू होई तो heading option मां आवेला triangle बटन पर क्लिक करो तेमा update heading 1 to match ने select करो जेती तमारी बनावेली font format, font style तमने जोवा मडशे एक वार font format, font style सिलेक्ट करिया बाद फरी तेने select करवानी जरूर रहती न थी आरी ते तमे heading 1 तरीके add करी दो त्यार बाद जे जगिया ये तमारे contents table रखवू होई त्या mouse लई जवू अने insert menu माथी table of contents ने select करो जेती तमने doc मां contents table insert थैलू जोवा मडशे जो तमे कोईपण heading ने edit करवा मंगता होई तो तमारे जे heading edit करवू होई तेना पर जवू पड़े अहीं मने किटलाक सब contents जोवा मड़े छे तो तेने contents table माँ add करवा माटे heading 2 सिलेक्ट करशू अने बद्दा सब contents ने heading 2 माँ सिलेक्ट करशू त्यार बाद contents table पर जई आपेला update table of contents बटन पर क्लिक करो जेती तमें अहीं table माँ सब contents add थायला जोशो तमें आपेला contents ने viewing mode माँ जई क्लिक करी जूओ ते काम करी रहीू छे जो तमारे contents table remove करवू छे तो contents table पर जई right click करी delete table of content ने सिलेक्ट करो तो आरीते तमें तमारा dock मा contents table add अने remove करी शको मेत्रो आठ यूटोरियल मा contents table विशे माहिती मेड़ भी